आज़ाए को आज़ाए आज़ाए को आज़ाए आज़ाए और अज़ें अश्राम लेकुम दोस्तो मैं हूं मौसिंदगा प्राप लग डेखते हैं विर्चुछ स्टूड़न सपोर्ट सर्वेशिज यूट्यूब दोस्तो मैंने दो और नए चैनल भी शुरू किये हैं जिसम एक टीचर्ज ऑनलाइन है और दूसरा की तू सक्सेस है दोस्तों टीचर्ज ऑनलाइन बनाने का मकसद यह है कि मैं आप लोगों के जो मुश्किल सब्जेक्ट हैं उसमें भी आपकी रहनुमाई कर सकूं इसके लिए मैंने आपके कोई 15 सब्जेक्ट लेकर जो मुश्किल हैं जिसमें Computer Science, Management Sciences और बहुत सारे सब्जेक्ट शामिल हैं उनके अपने लेक्चर्ज रिकॉर्ड करके मैंने टीचर्ज ऑनलाइन पर रखे हैं दोस्तों की तू सक्सेस को बनाने का मकसद यह है कि आप लोगों के मैं एक्जैम की तैयारी भी करवा सकूं जैसे आपका Mid Term एक्ज है इस हावाले से मैंने बहुत अच्छी वीडियो वहां पर बना के रखी हैं मेरी तवाम दोस्तों से गुषारिश है कि वो जल्दी से स्क्रीन पर दिये गए URL और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने यह URL एड़ कर दिये हैं आप प्रेचर्ज ऑनलाइन को भी जरूर देखें और आपकी तू सक्सेस को भी जरूर देखें और ना सिरस देखें बलके वहां पर जो content available है आप उससे भी फाइदा उठाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए मुझे support करें दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो CS408 human computer interaction की हमारी जो assignment number one आई हुई है उस हावा requirements को देख लेते हैं तो दोस्तों इस assignment के अंदर हमें दो question दिये गए हैं first question आपको screen के उपर नजर आ रहा है compare at least five Nelson design principle with the given website ilmkidunia.com आपने Nelson के जो design principle है वो देखने हैं आपने website open करनी है ilmkidunia और उसमें देखना है कि यह जो Nelson के design principle है वो follow हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं by using your intention explain how these principle meet are violated by the given website के कैसे वो प्रिंसिपल इस website के अंदर follow हो रहे हैं या वाइलेट हो रहे हैं यह तो है इसका part A इसी question का part B है let's pose a scenario that you have to submit your assignment on LMS हमने अपनी assignment जो है वो LMS के उपर submit करनी है your task is to draw navigational diagram of your whole process हमने अपनी navigational diagram बनानी है of uploading the assignment assignment upload करने के लिए यह हमारे question number one का part two है इसी तरह दोस्तों आपको screen के उपर question number two भी never आ रहा है you are required to perform trunk test हमने trunk test perform करना है on the website कौन सी website के उपर draft.pk draft.pk के उपर and in circle the area according to the question और हमने जो है question के हिसाब से जो है different area of website के जो है वो in circle करने हैं जो questions में पुछे गया है in test if test के अंदर and provide the solution using the screenshot और हमने जो है screenshot लेते हुए इस का जो है solution provide करना है trunk test question are follow हमने जो है कौन-कौन से trunk test perform करने हैं उसके जो question है वो क्या है what side ID is this आप की जो site ID है वो क्या है what page am I on मैं कौन से page के उपर हूं what are the major section of this website कौन-कौन से इस website के major sections है what are many option at this level हमारे पाफ कौन-कौन सी option available है where am I in the scheme of finding you are here indicator यह कुछ question है जिनके उपर जो है यह trunk test से related है हमने वो website open करनी है उसकी snapshot लेनी है और snapshot लेने के बाद यह जो question है इनको हमने in circle करना है तो दोस्तों यह हैं हमारी इस assignment की requirement बढ़ते हैं हम अपने इस solution की तरफ यहां पर दोस्तों आप लोगों को सामने जो है वो internet explorer में open नहीं की नहीं Chrome में open की है बलके वहां पर मैंने open करके उसका जो image है वो यहां पर आप लोगों को दिखा दिया है ताके हम जो है सिर्फ इसी slide के उपर रहते हुए अपनी इस assignment का solution देख सके अब यहां पर दोस्तों तो वही website open है आप चाहें तो इसको इल्म की दुनिया का URL कॉपी करके उसको आप Google Chrome के अंदर open कर सकते हो और वहां से इमिज ले सकते हो मैंने भी जो है ऐसे ही किया है इसको Google Chrome के अंदर जो है मैंने open किया है और फिर उसका image लेकर यहां पर paste किया है अब हम with the help of this image हम वो Nelson के जो principle है design principle उनको देखेंगे कि आया क्या ये जो website है वो Nelson के जो principle है उनको follow कर रही है या नहीं कर रही है अब यहां पर देखें पहला जो है वो है visibility visibility means everything is clear यहां पर इस website के अंदर हमें हर चीज जो है वो clear बिल्कुल नजर आ रही है अब यहां पर देखें find a course college in पाकिस्तान के यह उस section से related feature course program मारे पास यह FA ICF BBA LLB FAT यहां पर हर चीज आपको जो है यह featured institutions आ गए कि कौन-कौन से featured institutions हैं तो यह हर चीज जो है आपको clear नजर आ रही है it means कि this website is following the first principle of Nelson design principle that is visibility तो आप यहां पर लिखेंगे the website की दुनिया have the following the Nelson first principle that is visibility या आप ऐसे भी लिख सकते हो कि this website is following the Nelson principle visibility and everything is clearly shown on the website तो इस तरीके से आप इसको लिखोगे उसके बाद जो है affordance है related to the education के all the things are related to the website आपकी जो website है अब देखें उसका जो नाम है वो इल्म की दुनिया है अब यहां पर देखें आपको हर जो चीज है इस website के ऊपर वो नजर आएगी related to the education क्योंकि इल्म की बात की जा रही है तो हम यहां पर लिखेंगे कि the website given is related to the education और that is following the second principle of Nelson design principle that is known as affordance तो यह हमारा second principle आ जाएगा इसके बाद अगला जो principle है वो है mapping का everything on place के आपको यहां पर different sections बने हुए नजर आ रही है first top के उपर जो है आपको menu नजर आ रहा है उसके बाद देखें यहां पर find a course college in Pakistan सिचेड course program के हार चीज जो है वो blocks के अंदर है मतलब properly इस website को जो है वो map किया गया है यहां पर देखें आपको banner नजर आ रहा है तो properly जहां वो चीजों को map किया गया है तो आप लिख सकते हो कि this website is following this third Nelson design principle that is mapping and everything on the website is placed on a proper block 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 के अंदर चीजों को दिखाया गया तो यह हमारे पर third principle आ जाएगा इसके बाद दोफ्तों मैंने आपको यह तीन principle बनाने बता दिये हैं यहां पर अगला जो principle है वो user free है इस website के ओपर कोई restriction नहीं है आप easily जो है वो information को search कर सकते हो उसके बाद अगला जो हमारे पास principle है user friendly environment है ऐसे नहीं है कि यहां पर आप बोर हो जाए या इसकी color scheme ऐसी बनाए जाए कि जो आपकी आँखों को चुबे तो यह एक beautiful environment जो है वो provide करता है इसकी जो color scheme है वो भी इस हिसाब से बनाए गई है कि वो आपकी आँखों में नहीं चुबे इसके बाद जो है वो हमारे पास match between system and real world यह आपकी system और real world के साथ चीज़े match करती है इसमें कोई ambiguity वगएरा या ऐसी चीज़े नहीं है इसके बाद consistency and standard जब इस website को बनाया गया है तो उसमें consistency रखी गई है चीज़ों के अंदर और जो design principle है या जो standards है website बनाने के उनको follow किया गया है इसके बाद अगला जो है recognition आप यहाँ पर आपको different icon दिखाया गया अब यह home का icon दिखाया गया अगर आप इस पर click करते हैं तो आप home पर चले जाते हैं तो यहाँ पर चीजों की recognition के अब यहाँ पर एक book दिखाई गई है तो इसका मतलब यह है कि आप courses पर चले जाएंगे तो यहाँ पर different चीज़ें जो आपको दिखाई गई है आइकाउनिक शकल के अंदर इसका मतलब यह है कि that will recognize something कि वो किसी न किसी चीज को recognize कर रही है तो इसका मतलब यह है कि यह design principle भी follow किया गया है इसके बाद flexibility है ऐसे नहीं है कि चीज़ें जो है वो बस उन्होंने fix कर दिया है और अब कभी change नहीं होगी बलकर time to time जो है यह website update होती रहती है इसके बाद लायास्त जो है वो minimal list design no irrelevant thing यहां पर कोई irrelevant thing नहीं है तो यह दोस्तों कोई dust principle थे और भी हैं एक दो तो यहां पर dust को share करने का मकसद यह है कि आपने इन में से कोई से अपनी मरवी से पांच design principle लेने हैं और फिर उनके उपर जो है आपने detail लिखनी है तो इस तरीके से हमारा question number जो one है उसको part age है वो solve हो जाएगा इसके बाद हमारा part B है अब part B के अंदर हमें बताया गया था कि हमाएं जो है एक assignment upload करनी है LMS के उपर और उसकी हमने navigational diagram बनानी है तो हम कैसे बनाएंगे सबसे पहले जो है आमने यहां पर लिखा जी login page अब इसके साथ में आपको कुछ images भी साथ साथ दिखाता चला जाओंगा ताकि आपको समझने में असानी हो तो हम जो है जब login page के उपर होते हैं तो कुछ इस तरीके से screen हमारे सामने जो है वो appear होती है उसके बाद जो है इसके नीचे रखें home page है home page की भी screen आपको नजर आ रही है और यहां पर different आपको subjects जो हैं वो नजर आ रही है अब जो navigational diagram है वो जो आपको left side बे बनी होई नजर आ रही है यह है ना के right side वाली right side वाली मैं वैसे ही आपको समझाने के लिए दिखा रहा हू इसके बाद आगे जो है वह navigation आ गई जिसमें आपके पास home है profile है grade book है account है तो यहां पर देखें यह वह navigation आ गई home profile grade book और account book इसके बाद जो है आपके पास CS 408 का subject है तो यह देखें CS 408 का subject है और इसमें आप assignment वाले section के उपर जो है वह click करेंगे इसके बाद जो है upload file का हमारे पास link आ जाएगा यह देखें बिल्कुल इस तरीके से जैसा कि आपको screen के उपर दिखाया गया और उसके बाद हम लोग जो है वह submit के बटन पर click कर देंगे तो submit के बटन पर click करने के बाद हमारी जो assignment है वो submit हो जाएगी तो दोस्तों इस में अब यह जो हमारी left side पे एक diagram बनी है इसको हम जो है वो navigational diagram कहते हैं और साथ जो right side मैंने आपको images दिखाए हैं वो फिरफ और फिरफ जो है आपको समझाने के लिए दिखाए हैं आप इन images को भी इस diagram के अंदर जो है वो use कर सकते हो लेकिन जहां पर वो चीज़ें लिखी हुई हैं वहां पर छोटा सा करके image लगा देंगे तो उसमें कोई हर्ज नहीं है लेकिन इतने बड़े-बड़े नहीं लगाने हैं जैसे मैंने आप लोगों को दिखाए हैं इसके बाद मैं दोस्तों आपको बताता चलूँ के मेरे दो और YouTube चैनल है जिसमें एक Teachers Online है जिसके उपर मेरे अपने recorded lectures available है और दूसरा मेरा key to success है जिसके उपर आपकी exam की तैयारी के हवाले से मैंने काफी अच्छा material upload किया है मेरी तमाम दोस्तों से यही गुजारिश है कि वो जल्दी से description में दिये गए URLs को open करें Teachers Online पर जाएं और उन चैनल को subscribe करते हुए मुझे support भी करें दोस्तों अगला जो हमारा question है वो है question no.2 अब question no.2 के अंदर जो है वो भी हमें एक website के बारे पर बताया गया है और हमने trunk test जो है वो perform करना है वो जो website है वो हमारे पास graph.pk है अब यहां पर graph.pk का जो है मैंने इसको open नहीं किया ब यहां पर लगा दिया है और यह आप लोगों ने भी ऐसे ही जो है वो snapshot या images लगाने है अब इसके अंदर जो है हमारे पास जो सबसे पहले चीज थी वो थी site ID अब देखें आपको bottom के अंदर बिल्कुल most bottom के अंदर आपको यह जो circle के अंदर चीज नजर आ रही है यह हमारी site ID है जब भी आप किसी website को open करते हो तो end के उपर bottom के अंदर यह आपको site ID नजर आती है अब आपने एक page के उपर जो है यह image लगाना है और उसके साथ bottom के अंदर इसको फिरफ highlight करना है मैंने यहां पर site ID लिखके और इसकी तरफ यह जो arrow लगाया है यह फिरफ और फिरफ जहाने के लिए लगाया है आपने फिरफ इसको इन सरकल करना है जैसे यहां पर आपको इन सरकल नजर आ रहा है site ID बलकि इसके उपर आप लिख सकते हो कि यह आपकी site ID है इसके बाद हमारी जो दूफरी चीज थी वह थी page name अब यहां पर देखें आपको page name नजर आ रहा है क फिर आपकी mobile and tablet और फिर हमने mobile वाला जो page है वो open किया है और इस चीज़ को भी मैंने इन सरकल कर दिया है इसके बाद आगे जो था वो हमारे पाफ sections था कि इस website के आपने जो different sections हैं उनको इन सरकल करना है अब यहां पर देखें टॉप के अपर आपको search नजर आ रहा है यहां पर आप कोई भी चीज़ कर सकते हो इसके बाद अगला जो है यह आपको इस website का बैनर का section नजर आ रहा है है आपको different featured जो है वह organization नजर आ रही है जैसे एपल है नोक्या है इंसलिक्स है समसंग है हवावे है मोबाइल है टेकनो है तो यह आपके featured institution आ गए तो यह जो मैंने बाहर different red color की in circle किये हैं तो यह आपके different section है नीचे आप मोबाइल को भी ऐसे करके different sections बना सकते हो उसके बाद दूस्तों आपने हर मतलब यह site ID के लिए अलग image लेना है page name के लिए अलग image लेना है और उसको अलग अलग बताना है sections के लिए अलग लेना है इसके बाद आगे जो है further वो navigation है तो उपर द्राव माल D Mart global collection है digital सहूलत है D travel है यह और यह जो site पर आपको नज़र आ रही है यह भी आपकी navigation है कि आप एक जगा से जो है वो दूसरी जगा पर कैसे move कर सकते हैं with the different links तो यह आपकी navigation आ जाएगी तो इस तरीके से आपने question number 2 को solve करना है solve क्या करना है बलके आपने चीज़ों को in circle करना है और highlight करना है और हर trunk test के question के लिए आपने अलग image लेना है तो दोस्तो इस तरीके से आपका question number 2 भी solve हो जाएगा और आपकी assignment complete हो जाएगी दोस्तो मुझे उमीद है आप लोगों को assignment का idea जो है वो मिल गया होगा कि आपने कैसे है जो है अपनी assignment बनानी है आखिर में मैं फिर आप लोगों को यही कहूंगा कि आप teachers online और key to success को जरूर visit करें और वहां पे जो content available है आप उसे जरूर फाइदा उठाएं दोस्तो अगर आपको मेरी videos अच्छी लेग रही हैं तो आपने like किजिए अपने दोस्तों के साथ share किजिए और comments की सुरत में किजिए आप आप एताएदू